हेलो फ्रेंड्स, welcome back. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अभी के इस video में। अभी के इस video में हम लोग बात कर रहे हैं बिहार के सभी 6 लाख शिक्षकों की। तो सभी 6 लाख शिक्षकों की अगर बात करेगा तो उनका स्थानांतरण की प्रक्रिया जो है अब शुरू होने वाली है और उसी के क्रम में अब जो यहाँ पर विशिष्ट शिक्षक जो बनने वाले हैं उन सभी के लिए बहुत बड़ी खबर निकल करके आ रही है कि उनके लिए जो है शिक्षक संघ ने सरकार को धन्यवाद दिया है और सरकार को जो है यहाँ पर उनके द्वारा एक पत्र लिखा गया है जिसमें उनके द्वारा सरकार को शिक्षकों को ऐच्छिक स्थानांतरण की दिशा में सरकार की पहल का स्वागत और उनके द्वारा जो है इसको लेकर के एक स्पष्ट रूप से पत्र लिखा गया है बिहार सरकार को एक धन्यवाद पत्र, जिसमें यहाँ पर शिक्षकों के स्थानांतरण में ऐच्छिक तरीके से उनका पोस्टिंग करने के लिए सरकार को धन्यवाद दिया गया है। तो चलिए हम लोग चलते हैं आगे की तरफ और आप लोग को पूरा डिटेल्स में इस खबर को बताते हैं। उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और अगर आपको video पसंद आए तो video को ज़रूर लाइक करिएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये आज शिक्षा प्रतिनिधि यानी कि आज अखबार में जो है ये आया था और यहाँ पे अगर देखिएगा पटना राज्य में शिक्षकों के ऐच्छिक स्थानांतरण की दिशा में शिक्षा विभाग की पहल का स्नातक ग्रेड प्रशिक्षित, प्रशिक्षित शिक्षक संघ ने स्वागत किया है। संगठन के अध्यक्ष पिंटू कुमार सिंह ने कहा है कि काउंसलिंग समाप्त होते ही गृह जिले में शिक्षकों के पदस्थापन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। महिला, दिव्यांग एवं असाध्य रोग से पीड़ित शिक्षकों को पदस्थापन में प्राथमिकता मिलेगी। संगठन ने कहा है कि सरकार का यह कदम स्वागत योग्य है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर शिक्षक संगठन ने यहाँ पर सरकार को धन्यवाद दिया है, जिसमें उनके द्वारा कहा गया है कि शिक्षकों को जो पदस्थापन के शिक्षकों का जो पदस्थापन की प्रक्रिया है वह सरकार के द्वारा जो किया जा रहा है वो बहुत ही अधिक स्वागत योग्य है। हेलो फ्रेंड्स, welcome back. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अभी के इस video में। अभी के इस video में हम लोग बात कर रहे हैं बिहार के सभी 6 लाख शिक्षकों की। तो सभी 6 लाख शिक्षकों की अगर बात करेगा तो उनका स्थानांतरण की प्रक्रिया जो है अब शुरू होने वाली है और उसी के क्रम में अब जो यहाँ पर विशिष्ट शिक्षक जो बनने वाले हैं उन सभी के लिए बहुत बड़ी खबर निकल करके आ रही है कि उनके लिए जो है शिक्षक संघ ने सरकार को धन्यवाद दिया है और सरकार को जो है यहाँ पर उनके द्वारा एक पत्र लिखा गया है जिसमें उनके द्वारा सरकार को शिक्षकों को ऐच्छिक स्थानांतरण की दिशा में सरकार की पहल का स्वागत और उनके द्वारा जो है इसको लेकर के एक स्पष्ट रूप से पत्र लिखा गया है बिहार सरकार को एक धन्यवाद पत्र, जिसमें यहाँ पर शिक्षकों के स्थानांतरण में ऐच्छिक तरीके से उनका पोस्टिंग करने के लिए सरकार को धन्यवाद दिया गया है। तो चलिए हम लोग चलते हैं आगे की तरफ और आप लोग को पूरा डिटेल्स में इस खबर को बताते हैं। उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और अगर आपको video पसंद आए तो video को ज़रूर लाइक करिएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये आज शिक्षा प्रतिनिधि यानी कि आज अखबार में जो है ये आया था और यहाँ पे अगर देखिएगा, पटना राज्य में शिक्षकों के ऐच्छिक स्थानांतरण की दिशा में शिक्षा विभाग की पहल का स्नातक ग्रेड प्रशिक्षित प्रशिक्षित शिक्षक संघ ने स्वागत किया है। संगठन के अध्यक्ष पिंटू कुमार सिंह ने कहा है कि काउंसलिंग समाप्त होते ही गृह जिले में शिक्षकों के पदस्थापन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। महिला, दिव्यांग एवं असाध्य रोग से पीड़ित शिक्षकों को पदस्थापन में प्राथमिकता मिलेगी। संगठन ने कहा है कि सरकार का यह कदम स्वागत योग्य है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर शिक्षक संगठन ने यहाँ पर सरकार को धन्यवाद दिया है, जिसमें उनके द्वारा कहा गया है कि शिक्षकों को जो पदस्थापन के शिक्षकों का जो पदस्थापन की प्रक्रिया है वह सरकार के द्वारा जो किया जा रहा है वो बहुत ही अधिक स्वागत योग्य है। हेलो फ्रेंड्स, welcome back. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अभी के इस video में। अभी के इस video में हम लोग बात कर रहे हैं बिहार के सभी 6 लाख शिक्षकों की। तो सभी 6 लाख शिक्षकों की अगर बात करेगा तो उनका स्थानांतरण की प्रक्रिया जो है अब शुरू होने वाली है और उसी के क्रम में अब जो यहाँ पर विशिष्ट शिक्षक जो बनने वाले हैं उन सभी के लिए बहुत बड़ी खबर निकल करके आ रही है कि उनके लिए जो है शिक्षक संघ ने सरकार को धन्यवाद दिया है और सरकार को जो है यहाँ पर उनके द्वारा एक पत्र लिखा गया है, जिसमें उनके द्वारा सरकार को शिक्षकों को ऐच्छिक स्थानांतरण की दिशा में सरकार की पहल का स्वागत और उनके द्वारा जो है इसको लेकर के एक स्पष्ट रूप से पत्र लिखा गया है बिहार सरकार को एक धन्यवाद पत्र, जिसमें यहाँ पर शिक्षकों के स्थानांतरण में ऐच्छिक तरीके से उनका पोस्टिंग करने के लिए सरकार को धन्यवाद दिया गया है। तो चलिए हम लोग चलते हैं आगे की तरफ और आप लोग को पूरा डिटेल्स में इस खबर को बताते हैं। उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और अगर आपको video पसंद आए तो video को ज़रूर लाइक करिएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये आज शिक्षा प्रतिनिधि यानी कि आज अखबार में जो है ये आया था। और यहाँ पे अगर देखिएगा, पटना राज्य में शिक्षकों के ऐच्छिक स्थानांतरण की दिशा में शिक्षा विभाग की पहल का स्नातक ग्रेड प्रशिक्षित प्रशिक्षित शिक्षक संघ ने स्वागत किया है। संगठन के अध्यक्ष पिंटू कुमार सिंह ने कहा है कि काउंसलिंग समाप्त होते ही गृह जिले में शिक्षकों के पदस्थापन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। महिला, दिव्यांग एवं असाध्य रोग से पीड़ित शिक्षकों को पदस्थापन में प्राथमिकता मिलेगी। संगठन ने कहा है कि सरकार का यह कदम स्वागत योग्य है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर शिक्षक संगठन ने यहाँ पर सरकार को धन्यवाद दिया है, जिसमें उनके द्वारा कहा गया है कि शिक्षकों को जो पदस्थापन के शिक्षकों का जो पदस्थापन की प्रक्रिया है वह सरकार के द्वारा जो किया जा रहा है वो बहुत ही अधिक स्वागत योग्य है।
हेलो फ्रेंड्स, welcome back. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अभी के इस video में। अभी के इस video में हम लोग बात कर रहे हैं बिहार के सभी 6 लाख शिक्षकों की। तो सभी 6 लाख शिक्षकों की अगर बात करेगा तो उनका स्थानांतरण की प्रक्रिया जो है अब शुरू होने वाली है और उसी के क्रम में अब जो यहाँ पर विशिष्ट शिक्षक जो बनने वाले हैं उन सभी के लिए बहुत बड़ी खबर निकल करके आ रही है कि उनके लिए जो है शिक्षक संघ ने सरकार को धन्यवाद दिया है और सरकार को जो है यहाँ पर उनके द्वारा एक पत्र लिखा गया है जिसमें उनके द्वारा सरकार को शिक्षकों को ऐच्छिक स्थानांतरण की दिशा में सरकार की पहल का स्वागत और उनके द्वारा जो है इसको लेकर के एक स्पष्ट रूप से पत्र लिखा गया है बिहार सरकार को एक धन्यवाद पत्र, जिसमें यहाँ पर शिक्षकों के स्थानांतरण में ऐच्छिक तरीके से उनका पोस्टिंग करने के लिए सरकार को धन्यवाद दिया गया है। तो चलिए हम लोग चलते हैं आगे की तरफ और आप लोग को पूरा डिटेल्स में इस खबर को बताते हैं। उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और अगर आपको video पसंद आए तो video को ज़रूर लाइक करिएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये आज शिक्षा प्रतिनिधि यानी कि आज अखबार में जो है ये आया था और यहाँ पे अगर देखिएगा पटना राज्य में शिक्षकों के ऐच्छिक स्थानांतरण की दिशा में शिक्षा विभाग की पहल का स्नातक ग्रेड प्रशिक्षित प्रशिक्षित शिक्षक संघ ने स्वागत किया है। संगठन के अध्यक्ष पिंटू कुमार सिंह ने कहा है कि काउंसलिंग समाप्त होते ही गृह जिले में शिक्षकों के पदस्थापन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। महिला, दिव्यांग एवं असाध्य रोग से पीड़ित शिक्षकों को पदस्थापन में प्राथमिकता मिलेगी। संगठन ने कहा है कि सरकार का यह कदम स्वागत योग्य है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर शिक्षक संगठन ने यहाँ पर सरकार को धन्यवाद दिया है, जिसमें उनके द्वारा कहा गया है कि शिक्षकों को जो पदस्थापन के शिक्षकों का जो पदस्थापन की प्रक्रिया है वह सरकार के द्वारा जो किया जा रहा है वो बहुत ही अधिक स्वागत योग्य है।